आपको इसी link पे click करना है इस website के जो link है हमने आपको वीडियो के description में भी दे रखा है यहाँ पर आप सभी को आधार card में अगर data birth में कोई changes करना है, correction करना है तो नए process में उसका क्या तरीका होगा आपको बता देता हूँ इसके लिए आप सभी को menu के section में माई आधार की tab पे आपको click करना है कई सारे option आते हैं आप सभी को get आधार के section में एक option देखने को मिलता है book and appointment का तो आपको इसी option पे click करना है इस option के जरिये हम अपने आधार card में अपनी जो data birth है उसमें changes कर सकते हैं, correction कर सकते हैं साथे में अगर आपको name में changes करना है या फिर address चेंज करना है, mobile number चेंज करना है, तो वो भी काम इसके जरी किये जा सकते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप सभी को select city location की tab में आना है यहाँ पर आप सभी को कई सारे सहरों के नाम दिखाए गए हैं तो यहाँ पर जिस भी सहर से आप हो, अपने नजदी का जो आधार सेवा केंद है, वो इस list में से आपको selection करना है कई सारे सहरों में एक से ज़्यादा भी आधार सेवा केंद देख सकते हैं, तो आप अपने location के according कोई भी एक selection कर सकते हो इसके बाद मैं proceed to book appointment के option पे click करोगे, अब यहाँ पर आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का interface आएगा, जिसमें कि आप सभी से पूछा जाता है, कि आप अपने आधार में क्या काम करने वाले हो, तो जैसे कि हम अपने आधार card में data birth को change करने वाले हैं, तो आधार update वाला ज करोगे, तो verification होते ही, आप सभी के सामने interface कुछ ऐसा आएगा, जहाँ पर हम update करने वाले हैं, अपने आधार के अंदर, यहाँ पर पहले से select है, आपको अपना जो 12 digit का आधार number है, वो यहाँ पर दर्ज करना है, आपके आधार पर जो भी current में अभी name है, वो आपको यहाँ पर फिल करना है, और कुछ इस तरीके से अपनी जो data birth है, यहाँ पर आपको selection कर लेना है, इसके बाद में आप सभी को application verification type के section में आना है, यहाँ पर document और ho up का option दिखेगा, तो यहाँ पर document वाला option ही हमें select करना है, head of family वाला जो option है, यह आपको choose नहीं करना है, अपना जो state ह और city है, यहाँ पर select करना है, इसके बाद में आधार सिवा केंद, यहाँ पर आपको final अपना selection करना है, जैसे हमने इतना किया है, तो यहाँ पर आप देखोगे कि अब हमारे सामने page आ चुका है, जहाँ पर हम अपने आधार कार्ड में कौन सी information change करना चाहते हैं, यहाँ पर उसका selection का option दिया गया है, जैसे कि अगर आप अधार कार्ड में अपना नाम change करना चाहते हो, तो name के option पे click करोगे, तो यहाँ पर नया जो भी नाम आप रखना चाहते हो, वो आपको fill करना होगा, अपना जो name को बदलने के लिए document आपको देना है, यहाँ पर option आ चुका है, जेंडर चेंज करना है, या फिर mobile number अपडेट करना है, email ID अपडेट करना है, यहाँ पर अगर आपको address में change करना है, या फिर अपना biometric अपडेट करना है, जिसमें कि अपनी photo भी आप change करना चाहते हो, तो यहाँ पर आप देखोगे कि वो भी हम कर सकते हैं, लेकिन उस case में आपको 100 रुपीज का जो piece का वो है payment करना होगा, बाकी के सारे correction करने के लिए आपको मातर 50 रुपीज की जो piece है वो payment करने की जरूरत होती है, तो जैसे कि हम इस वीडियो में देखने वाले है कि data birth को हमें कैसे change करना है, कैसे update करना है, तो जैसे हमने data birth की option पे click किया है, तो यहाँ पर आप सभी को नई जो data birth है, वो selection करने के लिए box में आ चुकी है, और यहाँ पर आपको data birth का एक proof भी देने के लिए बोला जाता है, जिसमें कि आप अपने माक्षित दे सकते हो, birth certificate दे सकते हो, इसी के साथ में कैसारे government संस्थान यहाँ पर दिखाएंगे है, जिनक अगर download के option पे click करोगे, तो यहाँ पर आप देखोगे कि एक form download हो जाता है, जिसमें कि अगर आपके पास कोई document नहीं है, data birth को correction करने के लिए, तो यह document आप sign करा सकते हो, अगर data birth में changes करना है, तो gadget officer के जरिए आपको इसको verify कराना होगा, जो कि verify करके यही document आप upload कर सकते हो, तो जैसे कि मेरे पास में mark sheet मौझूद है, high school की, तो वो हम देना चाहते हैं, हमने selection किया है, next के option पे click किया है, तो अब आप देखोगी कि हमारे सामने calendar आ चुका है, जिसमें कि कुछ dates यहाँ पर दिखाएगे हैं, इस date में आप देखोगी कुछ blocks यहाँ पर दिखाएगे है जो कि time block हैं, जहाँ पर कुछ में red और कुछ में green color से यहाँ पर आपको दिखाया गया है, तो यहाँ पर यह जो time frame आपको दिखाया गया है, किसी भी date के अंदर अगर आप click करोगे, तो यहाँ पर आप जिस भी time के अंदर free हो, अपने अधार कार में document update कराना चाहते हो, यह यहाँ पर आपको वो time है, वो choose करना है, जैसे आप selection करते हो, तो आपको यहाँ पर preview के section में यह जो time date है, देखनी को मिल जाता है, आपको यहाँ पर selection करने के बाद में next के option पे click करना है, आप सभी के सामने एक summary page आ जाता है, जहाँ पर आपको अपनी सारी details को एक बार अच् चुका है, जहाँ पर हमें 50 rupees का जो fees का payment है, वो data birth को update करने के लिए करना होगा, जो कि हम online mode से ही payment कर सकते हैं, इस option पे click करेंगे, पेव का option आएगा, जिसमें की credit card, debit card, net banking, UPI, जिस भी mode से हम payment करना चाहते हैं, selection करेंगे, जैसे कि हम UPI के जरिए payment करना चाहते हैं, हम select करेंग को scan करके, यह फिर UPI ID को manually fill करके, हम यहाँ पर payment कर सकते हैं, payment होते ही automatic जो page है, रेलोड होता है, और आप सभी के सामने आपकी जो पावती सिलिप है, वो generate हो करके आजाती है, जहाँ पर यह जो data birth में update करने के लिए आपने जो 50 rupees का payment किया है, इसकी आपको receipt मिल जाती है, इसक के अंदर जो भी time date आपने selection किया है, वो time date इस पर mention किया गया है, जो भी आधार सिवा केंद्र आपने select किया है, वो यहाँ पर detail आपको देखने को मिल जाती है, जिसमी की इस आधार सिवा केंद्र पर आप जा करके, इस time date के दोरान आपने आधार कार्ड में आप जो correction हैं, बुक करा सक्ट